हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या, तो आप सेफ हैं। और जो जो बीजेपी में आया उसने तय उसके सिर पर एक सुरक्षित छत हो गई। ये गारंटी तो दे ही रही है ना कम से कम आप और आपकी सत्ता।
सवाल ये नहीं है गरिमा जी, सवाल ये है जो आर्टिकल आपने पढ़ा है जिसका बेस है आज, मैं नहीं पढ़ा ये आर्टिकल।
जी हाँ। हाँ हाँ, सब पढ़े लिखे लोग पढ़ते हैं।
अब सब सब लोग पढ़ते हैं, अच्छी बात है, पढ़ना ही चाहिए।
हाँ
हाँ। सवाल ये है कि क्या क्राइम को रोकने के लिए क्राइम कोई सिस्टम काम करेगा या नहीं करेगा, उसके लिए एजेंसियां बनी, सरकार ने बनाई है, कोई हमने तो बनाई नहीं, बहुत पुरानी बनी आ रही, संविधान के हिसाब से बनी आ रही।
हम्म हम्म
और एक और बनाया क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, जिससे कि ऑफिसर्स पे अंकुश रहे, एजेंसियों पे अंकुश रहे।
ठीक है, हाँ। वो कैसे काम करता है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड?
एक सेकंड, उसी पे आ रहा हूँ मैं, उसी पे आ रहा हूँ ना, पर्टिकुलर आऊंगा। और वो पुलिस ऑफिसर्स पे भी लागू होता है, और कैसे अरेस्ट होगी, कैसे एफआईआर होगी, कैसे सर्च होगी, शाम के बाद अरेस्ट नहीं होगी, महिला को कैसे गिरफ्तार होगा, जेल मैनुअल भी है, सब चीजें उसमें होती है। उसमें एक प्रोविजन है सेक्शन 169 सीआरपीसी का, वो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स को एम्पावर करता है कि भाई आपने इन्वेस्टिगेशन करी और फला के खिलाफ कोई इन्वेस्टिगेशन में कंक्रीट एविडेंस नहीं मिला, ही कैन डिसाइड कि चूंकि इसके खिलाफ एविडेंस नहीं मिला, एक सेकंड, ना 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 ना, नहीं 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 नहीं, हाँ एविडेंस नहीं मिला तो वो कोर्ट में क्लोजर रिपोर्ट लगाता है।
हम्म हाँ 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 हम्म नहीं ठीक है, बोल लीजिए आप, बोलिए बोलिए। ठीक है,
फिर कोर्ट को पावर है, प्लीज, कोर्ट को पावर है कि कोर्ट उसको एक्सेप्ट करे या कोर्ट कहे कि नो नो, एक से एक से नहीं कंप्लीट, एक से सिर्फ कंप्लीट करने, सिर्फ एक सेकंड, एक सिर्फ, ओहो,
हाँ हाँ हम्म और अगर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, एक सेकंड, अभी अभी इस केस में क्या हुआ? नहीं नहीं एक सेकंड, A.K.Bajpai, अभी इस केस में क्या हुआ? लिकर नहीं, सुन लीजिए, लिकर स्कैम में क्या हुआ? जो दलीलें कोर्ट के सामने रखी जा रही हैं उसमें कहा गया कि पी शरत चंद्र रेड्डी ने 11 बयान दिए या फिर मुंगटा ने 10 बयान दिए, 10 में से जिनमें उसने नाम नहीं लिया दिल्ली के नेताओं का वो तो वैनिश कर दिए गए, और जिस 10वें स्टेटमेंट में नाम लिया वो कोर्ट के सामने पेश कर दिया।
एक सेकेंड,
तो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, हाँ हाँ
एक बड़े आसानी से समझाता हूं आपको। I am the investigation of a particular case, मैं अपने केस को ऐसे प्रोसिक्यूट करने के लिए कोर्ट के सामने रखूंगा जिससे कन्विक्शन हो जाए।
हम्म हम्म
Please, onus lies on me. Prosecution पर ऑनस होता है कि वो अपराध सिद्ध करे, और केसेस में पीएमएलए में डिफरेंस है, तो वो क्या करता है, उसमें कौन सा बेस्ट एविडेंस है वो लगाता है, नंबर वन।
हाँ हाँ हाँ
और दसवें एविडेंस की जो आप बात कर रहे हो, वो जो दसवां एविडेंस है वो एविडेंस एज ए पार्डन के लिए जब कोर्ट में अप्लाई किया तो वो इसी कंडीशन में मिलता है कि accused will disclose the true fact.
हाँ। और ये जितने केसेस हैं जिसमें ना फाइल आगे बढ़ी, कोल्ड नहीं, आप ठीक है, मैंने सुन लिया, लेकिन मुझे तो इतना बता दीजिए ना कि जिन केसेस में ना फाइल आगे मूव हो रही है, स्पीकर की टेबल पर सात साल से रखी हुई है, शुभेंदु अधिकारी का मामला स्पेसिफिक केस में बता दीजिए।
एक सेकंड, नहीं नहीं एक सेकंड, कंप्लीट नहीं करोगे तो समझ नहीं आएगा दर्शकों को। एक सेकंड, उसका भी जवाब देता हूं, इसको कंफ्यूज ना करिए।
हाँ, इसी का बताइए। हाँ।
ये state of Kerala versus K Ajitha, case number भी दे रहा हूँ, फोर थाउजेंड चार हजार नौ बटे दो हजार बाईस, ये सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि आज के बाद सैंक्शन की ज़रूरत नहीं है। स्पीकर को कोई पावर नहीं है सैंक्शन करने की अब। आप डायरेक्ट प्रोसिक्यूट होता है। सिर्फ़ एक पावर रहेगी कि अगर अरेस्ट करोगे किसी एमपी
तो ये फ़ाइल आगे क्यों नहीं बढ़ी फिर शुभेंदु अधिकारी की? वो तो कैमरे पर रिश्वत लेते हुए पकड़े गए थे।
बिल्कुल ठीक है एक सेकंड जब सैंक्शन चाहिए ही नहीं तो स्पीकर की फ़ाइल की बात कहाँ से आ गई?
नहीं ठीक है, मैं कह रही हूँ कि सैंक्शन की ज़रूरत नहीं है।
प्लीज़ अंडरस्टैंड
तो इस मामले में प्रोब आगे क्यों नहीं बढ़ी, क्यों ईडी और सीबीआई?
क्यों देश को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है?
ओहो,
क्यों लोकतंत्र को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है? क्राइम को अनफोल्ड करने का काम एजेंसियों का है। Let them do it please God sake rule of the law चलेगा।
तो वही तो मैं कह रही हूँ कि किसी, मैं A.K.Bajpai, मैं इस मामले में यही कह रही हूँ, शुभेंदु नहीं तो देख लीजिए ना, शुभेंदु अधिकारी के खिलाफ ना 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 इस
नहीं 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 नहीं। हम इनकी बात ही नहीं कर रहे हम केस की बात ही नहीं कर रहे। हम ये सिर्फ़ कह रहे हैं क्या समाज कानून के हिसाब से चलेगा या नहीं चलेगा?
एक सेकंड, नहीं नहीं, इस स्पेसिफिक केस में बताइए, शुभेंदु अधिकारी पर सीबीआई ने एक्शन लिया, अप्रैल 2017 में एफआईआर दर्ज की, उसके बाद इस केस में अभी तक जिसमें वो रिश्वत लेते हुए कैमरे में पकड़े गए, क्यों प्रोब आगे नहीं बढ़ी?
ये एक second. वेरी करेक्ट इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने प्रोब शुरू किया। उसमें जो आपका वीडियो कैमरा वाला वो डॉक्टर निकला मान लो थोड़ी देर को लिखा है इन्वेस्टिगेशन करूँगा मैं।
ओहो, तो क्लोजर रिपोर्ट दाखिल करें फिर।
एक सेकंड मेरे को नहीं पता। I do not know what is the record I do not know unless the record is brought before me how can I comment but मैं एक प्रिज्यूम कर रहा हूँ। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो होता है ये जहाँ बैठे हुए हैं।
हाँ आ रही हूं सर।
इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो होता है वो कंट्रोलिंग अथॉरिटी होता है अपने केस की। He is the best person किस केस में प्रोसीड करेगा।
और वो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर पॉलिटिकल मास्टर्स के इशारे पर काम कर रहा है सर, फिर तो ये मानू ना मैं।
बिल्कुल नहीं हो सकता पॉलिटिकल मास्टर। मोदी जी को फुर्सत है कि किसी ऑफिसर को कहेंगे कि ये कर लो या वो कर लो। ये सिस्टम काम कर रहा है और ये आज से सिस्टम काम नहीं कर रहा है।
यशो ठीक है,
ये सिस्टम 2009 में भी था 2009 से पहले भी था। कृपया करके चीज़ों को आकलन सही करिए। किसी चीज़ को देश नहीं बिल्कुल I am sorry I am sorry बिल्कुल सही नहीं।
आकलन मेरा बिल्कुल सही है कि वाजपेयी शुभेंदु अधिकारी के मामले में बड़ा स्पेसिफिक सवाल पूछ रही हूं ना, आज नेता प्रतिपक्ष है ना बंगाल के शुभेंदु अधिकारी, उनके खिलाफ कौन सी जांच एजेंसी जांच आगे बढ़ा रही है मुझे बता दीजिए।
पूछो तो क्या हो गया? हम कह रहे हैं क्यों जाँच होगी? अगर एविडेंस नहीं मिलेगा तो जाँच नहीं होगी नहीं होगी।
तो क्लोजर रिपोर्ट दाखिल कीजिए।
वो हो जाएगी अगर ज़रूरत है तो होगी तो।
तो सात साल हो गए, 2014 का 16 का मामला है।
क्लोजर रिपोर्ट एक सेकेंड एक से एक सेकेंड। गरिमा जी एक second. Closure report mandatory file करनी होती है कोई एफआईआर होगा तो उसका क्लोजर होगा या चार्जशीट होगा।
हम्म।
ये भी सीआरपीसी में लिखा हुआ है प्लीज़।